अस्सलाम वालेकुम। MDCAT 2015 में ये एक MCQ आ चुका है। What is the percentage of nitrogen in NH4NO3। ये कंपाउंड है NH4NO3, इस कंपाउंड में नाइट्रोजन की परसेंटेज कितनी होगी? ए एम सी क्यू है 65%, बी एम सी क्यू है 35%, सी एम सी क्यू 20% और डी एम सी क्यू है 58%। तो इस देखो कोई भी कंपाउंड दिया हो और उसमें एलिमेंट की परसेंटेज पूछी हो तो एक सिंपल सा फार्मूला याद रखिएगा। फार्मूला यह है कि परसेंटेज ऑफ एलिमेंट, किसी भी एलिमेंट की परसेंटेज निकालना चाहते हैं तो यहाँ आप लिखेंगे total atomic mass of element, atomic mass of element, total atomic mass of element को रखना है आपने ऊपर और मोलर मैस को नीचे रखना है। Molar mass of compound, mass of compound, ये एक सिंपल सा फार्मूला है, इसको मल्टीप्लाई कर देना है 100 के साथ, क्योंकि परसेंटेज है, परसेंटेज हमेशा मल्टीप्लाई करके निकाली जाती है 100 के साथ। अब इसका मतलब क्या है, total atomic mass of element, और नीचे मैंने लिखा जी molar mass of a compound. अब इसको किस तरह सोल्व करें, सबसे पहले आप कंपाउंड लो। कंपाउंड कौन सा है हमारे पास, N H four N O three, N H four N O three. अब यहाँ से सबसे पहले बात जो होती है वो मोलर मैस निकालो। एक नाइट्रोजन है, एक नाइट्रोजन का एटॉमिक मैस होगा 14, चार हाइड्रोजन है, चार का 4 बन जाएगा, नाइट्रोजन फिर आ रहा है 14 प्लस 3 ऑक्सीजन है, 16 से मल्टीप्लाई कर देंगे, सही है। तो 14 प्लस 4 प्लस, चलो इन दोनों को ऐड कर लो, 14 प्लस 4 18 प्लस 48, 16 को 3 से मल्टीप्लाई करोगे तो हमारे पास 48 आएगा। इनको ऐड कर रहे थे 16 मल्टीप्लाई बाय 3 48 जमा 18 जमा 14, तो ये आंसर आया मेरे पास 80, मतलब ये मेरे पास बेसिकली मोलर मैस आया। अब मैं इस फार्मूले को अप्लाई करूंगा, तो मैं फार्मूला अप्लाई करने लगा, ज़रा गौर कीजिएगा। Percentage of element of element, ऊपर क्या रखना है, total atomic mass of element. देखो कौन से एलिमेंट का पूछा है, नाइट्रोजन। अब इसमें चेक करो कितने नाइट्रोजन है, एक नाइट्रोजन ये, एक नाइट्रोजन, मतलब दो नाइट्रोजन है। एक नाइट्रोजन का एटॉमिक मास होता है 14, दो नाइट्रोजन है, दो नाइट्रोजन का एटॉमिक मास होगा 28। ऊपर मैं रखूंगा 28, नीचे रखूंगा मोलर मास जो कि मैंने कैलकुलेट किया 80, इसको मल्टीप्लाई कर दूंगा 100 के साथ। तो चले 28 डिवाइडेड बाय 80 मल्टीप्लाई बाय 100, तो आंसर हमारे पास आया 35। तो आंसर क्या हमारे पास 35%। तो इसमें बी एम सी क्यू करेक्ट है।
सही है। तो ये एक सिंपल सी मैंने एक एग्जांपल दी है जो कि पास पेपर में आ चुकी है। इसके अलावा कोई भी कंपाउंड दे सकता है। आपसे कह दे कि हमारे पास अमोनियम N H four P O three, इसमें नाइट्रोजन की परसेंटेज निकाल दो तो आपको निकालनी आनी चाहिए। मैं कहता हूँ जी यूरिया में नाइट्रोजन की परसेंटेज निकाल दो, सेम प्रोसीजर है। सबसे पहले मोलर मैस निकालो, मोलर मैस निकालने के बाद आपने नेक्स्ट काम उसमें कितने नाइट्रोजन है वो चेक करो, जितने नाइट्रोजन होंगे उनका एटॉमिक मास को मल्टीप्लाई करो, हमारे पास जो भी ऊपर आए नीचे मोलर मैस रखो, मल्टीप्लाई कर दो हंड्रेड के साथ, आपका आंसर आ जाएगा। मतलब ज़रूरी नहीं है सिर्फ आप इस एमसीक्यू को जहन में रखो, इससे रेलेवेंट जो भी एमसीक्यू आता है आपको पता हो कि किसी भी कंपाउंड में किसी एलिमेंट की परसेंटेज निकालने के लिए कौन सा फार्मूला यूज़ करना है। फार्मूला याद रखिएगा, बाकी सारी की सारी चीज़ें हल हो जाती हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।